नमस्कार दोस्तों, मैं संचिता भट्टाचार्य आपकी स्वागत करती हूँ आज का प्रोग्राम में। विषय है पेंटिंग। आज का टॉपिक है Ajanta Cave Painting। तो चलिए बिना समय गवाए हम अपना प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। There is also the story of Sujata who had offered a bowl of kheer to Siddharth. Siddharth कौन है? The Buddha. It was his first food after he became the Buddha. There are some more Jataka stories in this cave. The Hasti Jataka is the story of Bodhisattva as an elephant. He gave up his life by throwing down himself to provide food to those affected by hunger. In Maha Umang Jataka, Bodhisattva settled a dispute between the two mothers' claim for the same child. Some events of the life of Buddha and miracle of Saraswati are other paintings at this cave. Ajanta शैली इलोरा गुफाओं और अन्य स्थलों जैसे एलिफेंटा गुफाओं, औरंगाबाद गुफाओं, शिवलेनी गुफाओं और कर्नाटक के गुफा मंदिर में भी पाई जाती है। देखिए, इलोरा केव की पेंटिंग है, same as it is true copy लग रहा है अजंता केव का। क्यों? क्योंकि जो आर्टिस्ट अजंता केव में काम किए थे, जिन्होंने ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें पेंटिंग और स्कल्पचर बनाए थे, मोस्टली वही आर्टिस्ट इलोरा केव में भी, अ, स्कल्पचर बनाए थे, पेंटिंग बनाए थे। इसीलिए स्टाइल और उनकी जो स्टाइल है और ये जो पेंटिंग बनाने का जो सोच है, समझ है, ऑलमोस्ट सेम है। तो इलोरा और अजंता गुफाओं के पेंटिंग को देखने से हमें अलग करना बड़ा मुश्किल काम हो जाती है। अजंता की गुफाओं में चित्र मुख्य रूप से जातक कथाओं को का, सॉरी, कथाओं का वर्णन करते हैं। ये बुद्ध के पिछले जन्म का वर्णन करने वाली बुद्ध किंवदंतियाँ हैं। ये दंत कथाएँ प्राचीन नैतिकता और सांस्कृतिक कथाओं का समाहित करती है, जो हिंद और जैन ग्रंथ का दंत कथाओं और किंवदंतियों में भी पाई जाती है। ये दंत कथाएँ क्या है?
दंत कथाएँ क्या है? जैसे नवरात्रि क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे अलग-अलग मान्यताएँ हैं। देश के विभिन्न हिस्सों में नवरात्रि के इतिहास से जुड़े विभिन्न दंत कथाएँ हैं। ये जो तरह-तरह की कथाएँ हैं, यही कथाएँ होती है दंत कथा। कि किसी की ये किसी की मुंह से चले आ रहे हैं, मतलब कोई बोले बोली चीज़ को कथाएं चले आ रहे हैं, ये वंश परंपराएं चले आते हैं। तो ये जो कथाएं हैं ये इस तरह से कथाएं चले आते हैं। कथाएं हैं, बहुत पुरानी कथाएं हैं। तो उस समय पे तो लेखन की वो बंदोबस्त नहीं थी, तो इसीलिए वो कोई कुछ गुरु ने शिष्य को बोला है, शिष्य ने फिर अपना शिष्य बनाए तो उनको बोला है। इस तरह से जो कथाएं चली आती है, जैसे माँ ने कुछ सिखाया अपने बच्चों को, बच्चे ने फिर अपने बच्चों को सिखाया, ये जो कथाएं चली आती है ये यही दंत कथाएं होती है। जैसे जब महिषासुर ने देवी दुर्गा को देखा, उनकी सुंदरता पर मुग्ध हो गया। उसने देवी के सम्मुख विवाह का प्रस्ताव रखा। देवी ने कहा कि वो विवाह तो कर लेंगे, लेकिन उसके पहले महिषासुर को उन्हें युद्ध में हराना होगा। महिषासुर और देवी के बीच यह युद्ध नौ रातों तक चला और अंत में माँ दुर्गा ने असुर का सर धड़ से अलग कर दिया। नवी रात्रि को ही नवरात्रि कहते हैं और इसके बाद दसवें दिन को विजयादशमी के रूप में मनाया जाता है, जिसका अर्थ है बुराई पर अच्छाई की विजय। ये एक दंत कथाएं है, ये एक एग्जाम्पल है। तो इस तरह की बहुत सारे कथाएं जो होती हैं वही दंत कथाएं होती है। भित्ति चित्र, भित्ति चित्र गुफाओं के पहले और बाद में दोनों समूहों से जीवित है। पहले की गुफाओं में गुफा 10 और 11 में सम, सॉरी से संरक्षित भित्ति चित्रों के कई टुकड़े इस अवधि में भारत में प्राचीन चित्रकला के प्रभावी रूप से अद्वितीय अस्तित्व है और दिखाते हैं कि सातवाहन काल तक यदि पहले नहीं तो भारतीय चित्रकारों ने एक आस, आसान और धारा प्रवाह प्रकृतिवाद में महारत हासिल की थी। भित्ति चित्र क्या है? मोरल पेंटिंग। भित्ति एक पेंटिंग जैसे दीवार पर, भित्ति एक पेंटिंग जिसे दीवार पर या छत की सतह पर किया जाता है और इसके साथ एकत्रित किया जाता है। इस शब्दों में फायर की गई टाइलों पर पेंटिंग शामिल हो सकती है।
भित्ति चित्र कलाकृति की कई कोई भी टुकड़ा है जिसे सीधे दीवार, छत या अन्य स्थायी सतह पर चित्रित किया जाता है या लगाया जाता है। भित्ति चित्र की एक विशिष्ट विशेषण यह है कि दिए गए स्थान के स्थापत्य तत्वों को चित्र में सामंजस्यपूर्ण रूप से शामिल किया गया है। ये है भित्ति चित्र का एग्जाम्पल, अजंता म्यूरल पेंटिंग। भित्ति चित्र तो क्या हो, क्या है आपको तो पता चल ही गया है। तो ये भित्ति चित्र में एक चीज़ आप बहुत ही अच्छी तरह से समझिए कि वेट जगह पे, वेट सतह पर कलर भरते थे और ये जो पेंटिंग में आपको बहुत ही सुंदर और बहुत ही बैलेंस कलर लग रहा है और पेंटिंग भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो आर्टिस्ट कितना आ, काबिल थे एक गीले जगह पे, एक जैसे एक वेट जगह पे जब पेंटिंग करते हैं, जब कलर भरते हैं तो कलर इधर उधर होने का चांसेस बहुत रहता है। आप कभी भी कागज़ पे, कागज़ को हल्का सा गीला करके अगर आप रंग भरोगे, रंग उसमें डालोगे, रंग करोगे तो कलर फैल जाता है, इधर उधर फैल जाता है। और दूसरी बात है, जब आप कलर भरोगे एक के साथ दूसरा कलर, इसमें देखिए पेंटिंग जो बनाए हैं, जो डिज़ाइन बनाए हैं, एक एक छोटा छोटा डिज़ाइन भी कितना खूबसूरत लग रहा है, दिखाई भी दे रहा है। लेकिन वैसे अगर हम करने के लिए बैठते हैं कि गीला कागज़ व गीला सतह पर हम जब पेंटिंग करने के लिए बैठते हैं तो हमें पता लगता है कि बाप रे, ये यहाँ पे हमने पेंटिंग कर दिया और ये पेंट जब तक नहीं सूखेगा हम दूसरा कैसे करेंगे, क्योंकि वो मिक्स हो जाएगा। तो यही चीज़ है, ये चीज़ को देखकर भी हमें पता लगता है कि म्यूरल पेंटिंग, भित्ति चित्र कितनी सुंदर तरीके से आर्टिस्ट ने बनाए हैं। एक एक छोटी छोटी माइन्यूट वर्क इसमें है और जिसमें पिलर में भी हर कलर को अलग-अलग से हमें पता चलता है। पिलर में भी है, बैकग्राउंड भी है, फोरग्राउंड भी है। जो ह्यूमन फिगर बनाए हैं उनकी आँखें, नोज़, लिप्स, हर चीज़, बालों में भी जो डिज़ाइन बनाए हैं, जो टायरा लगाया है, जो ज्वेलरी इनमें डाला है, हर चीज़ को हमें दिखाई दे रहा है। तो कितनी मास्टरी थे आर्टिस्टों को उस समय की। दूसरा म्यूरल पेंटिंग ये भी है जो हम थोड़ी देर पहले भी हम आपको बता रहे थे कि ये जो डिज़ाइन बनाए थे, ज्वेलरी बनाए थे, कितनी सुंदर तरीके से वेट प्लेस पे भी बना सकते हो, ड्राई प्लेस पे भी बना सकते हो, लेकिन normally mural painting wet place में ही होता है, वेट सतह पर ही कलर भरने की भरा जाता है, वही उसको ही कहते हैं भित्ति चित्र।
अजंता भित्ति चित्र शास्त्रीय चित्र है और आत्मविश्वास से भरे कलाकार का काम है। बिना क्लिच के समृद्ध और पूर्ण वे विलासी कामुक है और शारीरिक सुंदरता की जश्न मनाते हैं। पेंटिंग ड्राई फ्रेस्को में है, जिन्हें गीले प्लास्टर की बजाय सूखे प्लास्टर सतह के ऊपर चित्रित किया गया है। सभी पेंटिंग चित्रकारों की कृति प्रतीत होती है, जो शहरी वातावरण से भेदभावपूर्ण, परखी और परिष्कृत संरक्षकों द्वारा समर्थित है। सीलिंग पेंटिंग, सीलिंग पर मतलब छत पे। तो हम जब हम अपना घर बनाते हैं, एक छोटा सा कहानी मैं आपको बताना चाहती हूँ। जब हम घर बनाते हैं, हम अपना दीवार में भी पेंटिंग बनाते हैं, छत पे भी पेंटिंग बनाना ये कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि उस समय जो जो ये जो पत्थर काट के जो ये जो गुफाएँ बनाया गया था, इलोरा मानो, अजंता मानो, कोई भी गुफाएँ मानो, बहुत बड़ा बड़ा गुफा था। ये कोई छोटा छोटा मोटा गुफा नहीं था कि सीलिंग को हम हाथ से भी टच कर सकते हैं। ये जो सीलिंग पे जो पेंटिंग बनाए थे, कितना सुंदर तरीके से बनाए थे, और हर पेंटिंग को सीलिंग में पेंटिंग बनाने के लिए आर्टिस्ट को किस पोजीशन में आना पड़ता है या पड़ेगा, ये आप खुद ही समझ सकते हो। और दूसरी बात है, इसमें जो पेंटिंग वो बनाए थे, उस पेंटिंग में भी जियोमेट्रिकल शेप है, वो भी हम दिखाएंगे आपको। जियोमेट्रिकल शेप भी है, डिफरेंट मोटिव भी उन्होंने यूज़ किया है, और दूसरी है कि उस समय की कथाएं भी उसमें चित्रित किया गया है। So the ceilings are also painted with sophisticated and elaborate decorative motifs, many derived from sculpture. This is ceiling painting. तो सीलिंग पेंटिंग का ये खूबसूरती देखिए, ये तो सीधा है, सीलिंग के ऊपर है, ऊपर की तरफ ये बहुत ही सुंदर तरीके से बुद्ध की बहुत सारे चित्र, चित्र इसमें चित्रित किया गया है। और हर चित्र में आ, कोई भी चित्र एक दूसरे के साथ एकदम से मैच नहीं हो रहा है, लेकिन हर चित्र में कहीं ना कहीं मैसेज और कहीं ना कहीं उनको हर तरह से दिखाने की, विभिन्न रूप का रूप को दिखाने की कोशिश किया है आर्टिस्ट ने। और सिर्फ चित्र ही नहीं, ह्यूमन फिगर नहीं, एक ह्यूमन फिगर नहीं, उनके साथ साथ और भी बहुत सारे ह्यूमन फिगर उसके साथ है। तो आप सोचिए ज़रा, सीलिंग को बनाने के लिए आर्टिस्ट ने कितनी मेहनत किया था, तो दीवार को तो मेहनत किया ही होगा। छतों को भी परिष्कृत और विस्तृत सजावटी रूपांकनों के साथ चित्रित किया गया है, जिसमें से कई मूर्तिकला से प्राप्त हुए हैं। गुफा नंबर एक में पेंटिंग खुद हरिसेना द्वारा कमीशन की गई थी, उन जातक कथाओं पर ध्यान केंद्रित करती है जो एक राजा के रूप में बुद्ध के पिछले जीवन को दर्शाती है, ना कि हिरन या हाथी या किसी अन्य जातक जानवरों के रूप में दृश्य में बुद्ध को शाही जीवन का त्यागने के रूप में दर्शाया गया है। केव नंबर वन का ये चित्र है। ये आप देख सकते हो, अभी थोड़ी देर पहले हमने फ्रेस्को पेंटिंग बनाए थे, ये फ्रेस्को का ही काम है। अब बहुत ही सुंदर तरीके से गुफा नंबर वन में बहुत ही सुंदर तरीके से चित्र अभी भी वहाँ पे सुंदर से सजाया गया है और बहुत सारे जातक कथाएँ वहाँ पे है। और दूसरी बात है, बुद्ध ने एक बानी और भी बताए थे कि दुख के पीछे एक कारण है, लेकिन एक उपाय भी है। जो हम संसार में दुखी होते हैं उनका एक उपाय भी है। बुद्ध की ऐसी बहुत सारे कथाएँ उनकी चित्र से ही पता लग जाता है, चित्र ही सारे मैसेज देते हैं। केव नंबर वन में ये सीलिंग का पेंटिंग है, जो हम ये कह सकते हैं कि जियोमेट्रिक डिज़ाइन से बनाया गया है। कितनी सुंदर डिज़ाइन है। सीलिंग को पेंटिंग करना मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, कोई आसान चीज़ नहीं है। दूसरी बात है, जियोमेट्रिक शेप में हर चीज़ में एक नाप है, मतलब हमें लग रहा है कि बिल्कुल स्केल से बनाया गया है, लेकिन उस समय आर्टिस्ट को कितनी सुंदर तरीके से वो बना सकते थे, उनका स्किल कितना अच्छा था, कितना अच्छी तरह से वो कर सकते थे। ये पेंटिंग को आप देखने से आपको पता लगेगा कि जो बीच में जो उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन बनाया है, स्क्वायर्स सॉरी रेक्टेंगुलर शेप में बनाया है, और बीच को जो जगह है वाइट जगह आप देख सकते हो, उसमें भी डिज़ाइन है। हमें पता नहीं लग रहा क्योंकि ये बहुत पुराने हो चुके हैं। कभी अगर आप जाओगे तो आप सीलिंग को बिल्कुल देखना, हमें चित्र देखने में भी कितना कष्ट होता था, होता है अभी भी सीलिंग का डिज़ाइन देखने में। और जो आर्टिस्ट बनाए थे, ये जो डिज़ाइन बनाए थे, हर डिज़ाइन में फूल, पंछी, उसके बाद बहुत सारे ऐसे एनिमल को भी बनाए थे। और जो एनिमल को बिल्कुल हमें पता लगता है कि ये ये सारे फूल है, ये पंछियाँ हैं, ये पशुएँ हैं, ये ऐसे पेड़ पौधे किस तरह से जीवन कथाएँ हैं, सारे चीज़ को एक मिला मिल झोल कर बनाए थे। क्योंकि जीवन कथा कभी भी हम हम आसपास को छोड़ के जीवन कथाएँ कम कंप्लीट नहीं कर सकते। हम सिर्फ अपनी घर के अंदर को ही लेके हम कोई भी कहानी नहीं कंप्लीट होता है, तो हमारे घर के आसपास को भी लेना पड़ता है। घर के आसपास में क्या होता है, पेड़ पौधे, बहुत सारे पंछी, पहाड़, नदी, बहुत सारे चीज़, इसमें सारी चीज़ों को आर्टिस्ट ने पिक्चर में दिखाया गया है, अपने पेंटिंग में दिखाया गया है। सीलिंग पेंटिंग, छत की ओर देखो और आप ज्यामितीय डिज़ाइन और पैटर्न दे, देखेंगे। ऐसे मोर भी है तो पाउडर लेपिस लजूली का उपयोग करके बनाए गए गहन नीले रंग में सजाए गए एक सजावटी सब सब्जी का रूप हरी बैल मिर्च जैसा दिखाता है, जैसे सॉरी इसके अलावा बैल के सिर वाला एक जानवर है जिसका शरीर घुमा घुमावदार सॉरी घुमावदार बहने वाली रेखाओं से रेखाओं में बदल जाता है। ये पेंटिंग है पार्शियंस, केव नंबर वन में ये पेंटिंग मिलेगा, पार्शियन पेंटिंग है। पार्शियन पेंटिंग की खूबी हम बात करते हैं। The picture above shown a painting of a Persian nobleman of fair skin. He hold a cup in his hand, probably of Persian origin. His clothes, headgear and curtains are all are in Persian style. See, ये बुद्ध की ये सारे पेंटिंग है और ये द्वार, प्रवेश द्वार में ही ये पेंटिंग किया गया है। जब ये प्रवेश द्वार में हम इस तरह की बहुत सुंदर पेंटिंग देखते हैं, ध्यान मग्न मूर्ति है बुद्ध की, तो हमें ये लगता है कि अंदर कितना सुंदर लगेगा। अब ये अजंता की प्रवेश द्वार को कितना सुंदर सजाए थे पेंट आर्टिस्ट ने, कहीं भी जगह नहीं छोड़ा उन्होंने। Doorway painting with intricately beautiful painting on the doorways. This painting is cave number 6 of Ajanta caves, depicts different events in Buddha's life. The durable story cave was used as a home to monks, even when it was incomplete and not entirely built. There is also a Buddha figure seated in this cave. Doorway painting, this is another painting. So this is also, you can see, चारों तरफ कहीं भी नहीं छोड़ा है। डोर तो है लेकिन डोर के आसपास को कहीं भी जगह पे उन्होंने नहीं छोड़ा है। कितना ऊंचा दीवार है, लेकिन उस समय पे आर्टिस्ट ने कितनी ऊंची दीवार पे भी, कितना ऊपर की दीवार पे भी कितना माइन्यूट वर्क किया था। तो आर्टिस्ट की मास्टरी सोचिए, आर्टिस्ट की खूबियाँ सोचिए। अजंता की गुफाओं में कई दीवार चित्र में से एक यह राजाओं और समुदायों के दृश्य के दृश्य को दर्शाता है जो एक दूसरे की कंपनी का आनंद लेते हुए शराब पीते हैं। ऐसी बहुत सारे कहानियाँ उसमें है। ये मैनुअल रूप से खोदी गई गुफाएं अब 2000 से अधिक वर्ष से बीच हुई है और पेंटिंग, भित्ति चित्र और मूर्तियाँ अभी भी आपको आश्चर्यचकित कर सकती है। इतिहास के शौकीनों, फोटोग्राफरों, वास्तुकला के छात्रों और सामान्य रूप से पर्यटकों के लिए एक स्वर्ग अजंता की गुफाएं भारतीय कला और संस्कृति को समझने और इसमें शामिल होने के लिए एक आदर्श स्थान है।
तो इस तरह से ही हम कह सकते हैं कि पेंटिंग को हम जो देखा, इतने सारे पेंटिंग हमने जो देखा है और इतने सारे जो स्कल्पचर देखा है, हमें एक ही चीज़ को बार बार हमारी मन में प्रश्न उठा रहे हैं, क्या उस समय आर्टिस्ट ने क्या इतनी सारे कथाएँ उनके पढ़े थे, क्या वो जानते थे? और उस कथाओं को पढ़ने के बाद अपने आ, बिल्कुल वो जैसे कहते कहते हैं ना कि हम इस चीज़ को पढ़ने के बाद हम इसको जहन में डाल दिया, उसके बाद हम उसको सोचा है कि किस तरह से हम बनाएंगे, क्योंकि वो तो कथाएं उन्होंने देखा था, वो तो उस समय वो सारी पेंटिंग तो उन्होंने आर्टिस्ट ने तो नहीं देखा था। तो कितना खूबसूरत तरीके से उन्होंने बनाए। हमारे मन में यही है कि बुद्ध ऐसा ही देखने में थे और हमारे मन में ये था कि ये जो बहुत सारे पेंटिंग बनाए थे शायद वो ऐसा ही होगा। तो हमारे अंदर तक ये सारी चीज़ें, मैसेज और सारी जो इसकी जो खूबसूरती है हमारे अंदर तक ये जाता है, हमें कितना प्रभावित करते हैं ये सारे चीज़ों देखने के देखने के बाद। सो so, आशा है आपको ये अजंता गुफाओं की पेंटिंग के बारे में आपको थोड़ा बहुत जानकारी तो हासिल हुई है। और भी अगर आपको कुछ जानना है और कुछ भी चीज़ें, नई चीज़ें सोचना है, समझना है और आप हम आप हमें बिल्कुल बता सकते हैं। तो हम आपसे आज्ञा लेते हैं। तब तक के लिए, जब तक आपका ये मैसेज नहीं आते हमारे पास, दूसरा प्रोग्राम हम आप फिर लेके आएंगे आपके पास। नमस्कार।